lambe haath_wali_nand ने सजाई बोरी की सेज। पाखी, पाखी बेटी, जरा अपने लंबे हाथों से ये चावल का डिब्बा उतार दे, तेरे पापा ने टाण पर रख दिया। पता नहीं इनको क्या खुजली होती रहती है, खाली डब्बा सारा ऊपर डाल देते हैं। कोई नहीं माँ, अच्छी बात है ना, जगह बन जाती है नीचे। और मैं तो हूँ ही इतने लंबे हाथों वाली, इसके फायदे और नुकसान दोनों हैं। सब मेरा स्कूल टाइम से ही मजाक उड़ाते आए हैं।
पर बेटी, तू दुनिया की मत सुन, तू अपनी सुन। तू बहुत अच्छी है जैसी भी है, इसलिए अपनी खूबी को याद रख, सिर्फ अपनी खूबी को, हाँ, और किसी चीज को नहीं।
जी पिताजी। ये बोलते ही पाखी अपने लंबे हाथों से एक डिब्बा उतार कर दे देती है, जिसमें कांता देवी डब्बे में चावल भर लेती है। दरअसल बचपन से ही पाखी का स्कूल में मजाक उड़ाया जाता था, क्योंकि नॉर्मल लड़कियों से उसके हाथ ज्यादा ही लंबे थे, पर लोगों को इसका फायदा कम, बदसूरती और नुकसान ज्यादा दिखता था। बड़े होने के साथ आसपास के पड़ोसी लोग भी पाखी के लंबे हाथों का मजाक बनाने लग गए, जैसे कि आप खुद ही देख लीजिए। पाखी बाजार से सब्जी लिए आ रही थी तो पड़ोसन उषा घर में जाने से पहले ही पाखी को कहती है, अरे बेटी रुको, तुम्हारे हाथ तो बहुत बड़े हैं, ऐसा करो हमारे घर का बल्ब लगा दो, वो क्या है ना, मुझे सीढ़ी नहीं मिल रही है। अरे पाखी बेटी, तुम उषा के घर से आने के बाद मेरा पंखा भी साफ कर देना, वहाँ बहुत धूल जम गई है, मुझे डर लगता है करने में, कहीं लगभग गई तो इस उम्र में लेने के देने पड़ जाएंगे। अब हमारे बच्चे तो नॉर्मल हैं, पर तुम नहीं। <laughs> हाँ, खली जैसे हाथ है, पता नहीं इसकी शादी कैसे होगी। अरे ये तो अपशगुनी है, क्या शादी होगी इसकी। इसकी छोड़, तू पहले इसके भाई की होगी। बता तो रही थी कांता, चार दिन पहले लड़की ढूंढ रही थी। हो गया आप लोगों का, उड़ा लिया मजाक। पता नहीं ये लोग खुद को समझते क्या है। क्यों भगवान जी, क्यों आपने मुझे इतने लंबे बदसूरत से हाथ दिए हैं, सब लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं। पाखी घर में चली जाती है। वो सब लोग बड़ी गरीबी में रह रहे थे। एक दिन इतनी तेज आंधी आती है कि आसपास के लोगों के घर के छप्पर उड़ जाते हैं, जिसमें जगपाल का घर भी था। हे भगवान, ये क्या हो रहा है, कितना नुकसान हो गया, अब इसे कौन लगाएगा। समीर की शादी भी है, शादी तक सब ठीक करना है।
माँ चिंता मत करो, मैं पैसों का इंतजाम करूंगा ताकि घर ठीक हो जाएगा। बस यह है कि शादी के पैसे थोड़े यहाँ लग जाएंगे।
भैया, आपको शादी के पैसे खर्च करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं कोई दूसरा जुगाड़ देखती हूँ, आप यहीं रहिए, मैं बाहर से आती हूँ।
बाकी बेटी ध्यान से जाना बाहर, तुम्हें पता है अभी आंधी आई थी।
जी पिताजी। ये बोलने के बाद पाखी घर से बाहर जाती है, जहां और लोगों के घर की दीवार भी टूटी फूटी देखती है और छत उड़े हुए। तभी उसे आसपास अपने बहुत सारी बोरियां दिखाई देती हैं। बोरियां? इन्हें देखकर लगता है कि ये बेकार बोरियां हैं जो किसी के काम की नहीं, क्यों ना इससे ही मैं घर के छत्ते ठीक कर लूं।
पाखी एक एक करके जमीन पर पड़ी सारी बोरियों को उठाकर झाड़कर घर में ले आती है और अपने लंबे लंबे हाथों से ही अपने घर के छप्पर को कुछ ही घंटों में ठीक कर देती है। वहीं और बोरियों को काट पीट कर घर सजा देती है, दड़ी पट्टे पर बिछा देती है और भी बहुत चीजें, जिसे देख कांता देवी हैरान और खुश हो जाती है। अरे वाह पाखी, तूने तो अपने लंबे हाथों से चंद घंटे में ही इस छत को ठीक कर दिया, वो भी इतनी सारी बोरी से। ये कहाँ मिली तुझे? माँ बाहर बेकार पड़ी थी तो मैंने उठा लिया। देखो ना, अब भैया को पैसे खर्च करने पड़ते, लेकिन मैंने वो पैसे बचा लिए। माँ बाहर पड़ोसी लोगों की दीवार और घर भी कमजोर होकर टूट गई हैं, तो मैं उन्हें मरम्मत कर देती हूँ, इसी से ही थोड़ी बोरियां बची हैं। ठीक है पाखी।
देखो माँ, हमारी बहन कितनी समझदार है।
पाखी उषा के पास जाती है जो वो अपना सर पकड़कर रो रही थी। <laughs> ए भगवान, मैं तो लुट गई, बर्बाद हो गई, मेरा घर टूट गया, अब तो चोर चक्के कभी भी आ जाएंगे, ऊपर से इतना पैसा भी नहीं है। अरे तेरी तो छत गई है सिर्फ, मेरी तो दीवार भी गिर गई इस आंधी में। आंटी आप दोनों चिंता मत कीजिए, बस मुझे थोड़ा सा समय दीजिए, मैं आपके घर को ठीक कर सकती हूँ। कैसे? ऐसे। बाकी बची हुई बोरियों से उनके घर को किसी लेप और घास से बोरी के साथ चिपकाकर अपने घर की तरह इनका घर भी मजबूत कर देती है और थोड़ी थोड़ी बोरियां रह जाती हैं। हे भगवान, बोरियां तो कम पड़ गईं, मैं और लेकर आती हूँ। क्या है इस कंपनी का नाम? अरे ये फैक्ट्री तो यहीं पर ही है। आंटी आप थोड़ी देर यहीं रुकिए। ये बोलते ही पाखी बोरी पर फैक्ट्री वालों का नाम पढ़कर वो उनके फैक्ट्री के बाहर डिफेक्ट बोरियों को ज्यादा तादाद में उठाकर ले आती है। इसी बीच उसे एक कांपता बच्चा दिखता है जिसे वो बोरी उड़ाकर भेज देती है और गरीब पड़ोसी के घर को भी ठीक कर देती है। माफ करना पाखी बेटी, हम दोनों तुमको बहुत ज्यादा चिढ़ाती थी, लंबे हाथों के बारे में बहुत बोलती थी, लेकिन इस लंबे हाथ की वजह से आज तुमने हम दोनों के घरों को बिल्कुल ठीक कर दिया, वरना हमारे बच्चे और पति हमारा सामान सब कैसे सुरक्षित रहता। हाँ पाखी बेटी, तुमने हमें बेघर होने से बचा लिया, तुम बहुत अच्छी हो, हमें माफ कर दो। नहीं नहीं आंटी जी, आप दोनों ने इतना कह दिया यही बहुत है, आप खुश तो मैं खुश। अच्छा आंटी मैं चलती हूँ, अब इन बची कुची बोरियों को घर ले जाती हूँ, क्या पता कब सहारा बन जाए। दिन गुजरते हैं। कांता देवी ने समीर के लिए यशिका नाम की बहू को ढूंढ लिया था। पंडित फोटो दिखाने के लिए घर आता है तो बोरी की सजावट देख कहता है,
वाह बेटी, कोई एकदम से देखकर कह नहीं सकता कि यह सब बोरी से सजाया है। यहाँ तक कि जिस आसन पर मैं बैठा हूँ वो भी। इससे मुझे ठंड भी नहीं लग रही है। देखना पाखी बिटिया, तुम्हें बहुत अच्छा वर मिलेगा और ससुराल में तुम सबको बहुत खुश रखोगी।
<laughs> पंडित जी, मेरी बेटी तो शर्मा गई, समीर के बाद तेरा ही नंबर है पाखी। ये सुन शर्मा कर पाखी कमरे में चली जाती है। कुछ दिन बाद पाखी बोरी से कुछ न कुछ काट कर डिजाइन वाला बनाकर और फूलों से सजाकर अपनी भाभी के लिए बोरी की सेज तैयार करती है, जो कि बहुत सुंदर लगती है। वाह बेटी, ये तो तूने बहुत अच्छा बनाया है, बहुत आरामदायक, सुंदर और ठंड भी नहीं लगेगी। हाँ माँ। फिर समीर की यशिका से शादी हो जाती है। गृह प्रवेश के समय बिना झुके अपने लंबे हाथों से पाखी कलश रखती है। ये देख यशिका डर जाती है। आह, ल, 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 लंबे हाथ? समीर, तुम्हारी बहन के हाथ इतने लंबे क्यों हैं? कहीं ये कोई चुड़ैल तो नहीं? और ये घर, ये सारा बोरी का क्यों बना हुआ है? तुम लोग इतने गरीब हो तो मुझे पहले क्यों नहीं बताया? नहीं, मुझे यहाँ पर नहीं रहना, मैं जा रही हूँ।
यशिका, ये सब मैं तुम्हें पहले बता देता तो तुम समझती नहीं, लेकिन मेरी बहन बहुत अच्छी है, तुम विश्वास तो करो।
हाँ बहू, एक बार सुन तो। नहीं, मुझे कुछ नहीं सुनना, मैं वापस जा रही हूँ। ये बोलते ही यशिका उल्टे पांव वापस ससुराल से बिना गृह प्रवेश के चली जाती है। तभी समीर भी उसके पीछे पीछे जाता है।
यशिका, यशिका मेरी बात तो सुनो, तुम ऐसे मत जाओ। देखो अब हम पति पत्नी हैं, एक बार सुनो तो सही।
दूसरी ओर घर में, माँ मैं बहुत गंदी हूँ ना, डरावनी दिखती हूँ, मेरी वजह से भाभी मुझसे डरकर इस घर से चली गई। मैं ही उन्हें लेकर आऊंगी, पहले ये नसूम हाथ ढक लूं। पाखी ये बोलकर एक बोरी को शॉल की तरह ओढ़कर घर से बाहर अपने भैया भाभी के पास उन्हें ढूंढते हुए पहुंच जाती है और बहुत माफी मिन्नत करके यशिका को घर ले आती है। भाभी, अब तो मैंने अपने हाथ भी छुपा लिए, प्लीज आप अंदर चलिए, सब आपकी राह देख रहे हैं, मैं आपसे दूर रहूंगी। ठीक है। इसके बाद अच्छे से गृह प्रवेश हो जाता है। यशिका को बोरी की सेज बहुत अच्छी लगती है, लेकिन शुक्रिया अदा नहीं करती है। दो दिन बीत जाते हैं पर नंद भाभी आपस में कोई बात नहीं करती हैं। एक दोपहर जगपाल कपड़े सुखाने के लिए ऊंची रस्सी बांध रहा था। पापा जी, आपसे ये आपकी कमर दर्द की वजह से नहीं हो रहा, एक बार मैं कोशिश करती हूँ।
ठीक है बहू।
यशिका कुर्सी पर पैर रखकर रस्सी बांधने की कोशिश करती है तो वो गिरने वाली थी कि नंद अपने लंबे हाथों से उसे बचा लेती है। भाभी आप ठीक तो है ना? तुम तुम तो दूर रहो मुझसे, लंबे हाथ वाली। यशिका ये बोलकर कमरे में चली जाती है। पाखी को भाभी का दूर दूर रहना अच्छा नहीं लगता तो अपनी माँ के गले लगकर रोते हुए कहती है, माँ भाभी मुझसे इतनी क्यों नफरत करती है, मेरे हाथ इतने बेकार हैं, मैं अच्छी नहीं हूँ, क्यों है मेरे लंबे हाथ, सब मुझसे डरते हैं, पता नहीं मैं पैदा ही क्यों हुई।
अरे तू पागल है, कैसी बातें करती है, चुप हो जा। देख तुझे पड़ोसी भी ऐसे बोलते थे, फिर उन्होंने तुझे अपनाया ना, तेरी भाभी भी धीरे धीरे समझ जाएगी, बस थोड़ा वक्त दे। ये सुन यशिका को अपने किए का पछतावा होता है और अगले दिन वो अपने हाथों से नंद के लिए हलवा पूरी बनाकर उसके पास जाती है। दीदी ये खाइए और मुझे माफ कर दीजिए, पता नहीं मैं कैसी भाभी हूँ जो अपनी नंद को ही नहीं समझ पाई, बल्कि आपको न जाने क्या क्या कह दिया, जबकि आपने इस घर को और मेरी सेज को इतना सुंदर बनाया, मुझे घर पर वापस लेकर आई, मुझे भी एक मौका दे दीजिए बस। नहीं नहीं भाभी, आपका ऐसा सोचना समझना लाजमी था, लेकिन अब सब ठीक हो गया है तो माफी की क्या बात। दोनों नंद भाभी एक दूसरे के गले लगती हैं और अपने हाथों से एक दूसरे को खाना खिलाकर खुशी खुशी रहने लगती हैं।